से होश संभाला, सपना सिर्फ एक ही देखा कि कैसे देश के काम आऊं। सीने में सुलगती देश प्रेम की अग्नि तब ही बुझे जब अग्निवीर बन जाऊं। एक मौका अपने अपनों और देश के लिए कुछ करने का, अग्निवीर बनने का। अग्निवीर 2023 की तैयारी के लिए SSC MAKER लेकर आया है अग्निवीर आर्मी बैच, जो देता है आपको 100% सिलेक्शन की गारंटी। सैनिक कभी देर नहीं करते, तो आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का अग्निवीर आर्मी बैच मात्र 150 रुपए में और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल करें और SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें।
नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। गुड इवनिंग, कैसे हैं जल्दी से बताएगा, आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है या नहीं, जल्दी से बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया, एक बार सभी बच्चे बताएं कि आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है या नहीं। आवाज़ नहीं आ रही है, आ रही होगी, एक बार चेक कीजिएगा, आवाज़ आ रही होगी, एक बार आप सभी बच्चे चेक करेंगे, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग, कैसे हैं विशाल, रजनी, सुहानी, ने आ, मानसी, काजल, अनन्या, मानसी, पूजा, रंजन, हर्षित, संदीप यादव, आरती कुमारी, आनंद सिंह, शिवम, शंकर, पारुल, प्रीति, विशाल, संदीप यादव, मौसम, मौसम, मासूम, मोनेंद्र, संजय पाल, सुजीत, आनंद, रजनी धीमान, सुरेंद्र, विजय चौधरी। <clears throat> भाई आपने पंजाबी में लिखा हुआ है, थोड़ा मैं समझने में सक्षम नहीं हूँ, तो इसको आप एक बार हिंदी में लिखें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है ना। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। तो एक बार चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म है ये अभी आपके फिल हो रहे हैं। आप जिस बच्चे ने अभी तक एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं किया है, एक बार तो सबसे पहले आपको एग्ज़ाम फॉर्म फिल करना होगा, उसके बाद ही चीज़ें आपके लिए बेहतर होगी, क्योंकि आप जो तैयारी कर रहे हैं अगर एग्ज़ाम फॉर्म फिल ही नहीं करेंगे तो फिर कैसे होगा, ठीक है ना। क्योंकि लास्ट टाइम में जो है आपका साइट बिजी हो जाती है, काफ़ी लोड उस पर पड़ जाता है, तो उसको एक बार आप ज़रूर फॉर्म फिल कर दीजिएगा। सत्रह अप्रैल का आपका एग्ज़ाम है अग्निवीर का, तो उसके लिए आपकी ये क्लासेस होती है, ऐप पर आपकी क्लासेस चलती है, ठीक है ना। यूट्यूब पर आपकी फ्री क्लासेस है, बाद दोपहर बारह बजे आपकी Maths और रीजनिंग की क्लास होती है और शाम छः बजे आपकी जीके जीएस वाली क्लास होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, जिससे क्लास ये सभी बच्चों तक पहुंचे, सभी बच्चे वहाँ एक बार जुड़िएगा, ठीक है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्या आ, किस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से आपको पढ़ना है, समझना है, फिर उसका आंसर करने का प्रयास करना है और आंसर सभी बच्चे करने का प्रयास करें। कोई भी बच्चा ऐसा ना हो कि आंसर से जो है ना करे, ठीक है ना, कि गलत होगा या सही होगा उसका चिंता आपको नहीं करनी है। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार कैसा एक अधिकार है? मौलिक अधिकार है, प्राकृतिक अधिकार है, विधिक अधिकार है या नैतिक अधिकार है? According to the Indian constitution the right of property is, किस प्रकार का ये अधिकार है? आंसर करेंगे जल्दी से, जल्दी आपको आंसर करना है। चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी से आंसर कीजिएगा कि किस प्रकार का ये अधिकार आपका यहाँ पर है। बहुत बढ़िया, तो ध्यान रखेंगे ये आपका विधिक अधिकार है। किस प्रकार का? ये आपका लीगल राइट्स है, विधिक अधिकार है। ये पहले मौलिक अधिकार हुआ करता था, अगर आपके ध्यान हो, अब ये प्राकृतिक अधिकार बना दिया गया। कब इसको संपत्ति के अधिकार को राइट टू प्रॉपर्टी जिसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट टू प्रॉपर्टी जिसको कहा जाता है, इसको क्या बना दिया गया? इसको अब विधिक अधिकार बना दिया गया है। तो ये आपका ध्यान रखना है। ये चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसको बनाया गया। पहले ये मूल अधिकार हुआ करता था, लेकिन इसको हटा दिया गया। अगर अब बात की जाए तो ये कहाँ पर इसका उल्लेख है, तो आर्टिकल 300 ए में आप इसको पढ़ सकते हैं। इसका जो वर्णन है आर्टिकल 300 ए में इसका वर्णन किया हुआ है। एक बार सभी बच्चे ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। जो बच्चे इसको मूल अधिकार कर रहे थे उसको थोड़ा सा सही करेंगे, लिखेंगे, ठीक है ना। लिखना भी है, जिस बच्चे का ये क्वेश्चन गलत हुआ है एक बार उसको आप लिखेंगे और सही करेंगे, ठीक है ना। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताएं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत के संविधान निर्माता किसे माना जाता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। महात्मा गांधी को, भीमराव अंबेडकर को, जवाहरलाल नेहरू को या बी एन राव को? Who is the considered the creator of the constitution of India? Mahatma Gandhi, Bhimrao Ambedkar, Jawaharlal Nehru या बी एन राव? किसको हम संविधान का निर्माता मानते हैं? जल्दी से बताएंगे। लीगल राइट्स हो चुका है, पहले नहीं था, पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन इसका रीजन मैंने आपको बताया कि ये मौलिक अधिकार क्यों था, क्यों इसको लीगल राइट्स से हटाया आ, लाया गया, फंडामेंटल राइट्स से इसको हटाया गया, ये सारे रीजन मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, तो ध्यान रखिएगा संविधान के जो निर्माता माने जाते हैं ये भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। किसको? भीमराव अंबेडकर को संविधान का निर्माता माना जाता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। किसके?
ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्रारूप समिति बनाई गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे, तो उसके अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर, ठीक है ना। जवाहरलाल नेहरू के पास कौन सी समिति, अगर आपके ध्यान हो एक बार बताएंगे किस प्रकार की समिति उनके पास थी, बताइएगा, ठीक है ना। उनके पास संघीय संघीय समिति थी, ठीक है ना, संघीय समिति थी, ध्यान रखिएगा। जिस बच्चे को ऐप पर क्लास अभी नहीं मिल रही है, थोड़ा सा आप जो है आज वेट कीजिएगा, आज आपकी इस पर क्लास अपलोडेड हो जाएगी, क्योंकि आपको कंटेंट बहुत चुन चुन कर वहां पर देने का प्रयास किया जा रहा है कि आपको वही बेहतर चीज़ें मिले जो आप उसमें आपके एग्जाम में लगे। तो ऐसा नहीं है कि आपको दो ही क्लास उसमें मिलेगी या तीन ही क्लास मिलेगी, प्रॉपर आपको कराया जाएगा, ठीक है ना। तो आज आपकी क्लास उसमें अपलोड कर दी जाएगी, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? जब भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को लागू किया गया तो इसमें जो अधिकार थे ये कितने अधिकार थे? इसमें आपके छह थे, सात थे या चार थे या पांच थे? How many fundamental rights were given the in beginning, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, जब स्टार्टिंग की हम बात करते हैं, जब हमारे भारतीय संविधान को लागू किया गया था उस समय इसमें मौलिक अधिकारों की संख्या हुआ करती थी सात। SSC GD की वैकेंसी कब आएगी? अभी जब तक ये आपकी वैकेंसी क्लियर नहीं होगी तब तक वो वैकेंसी नहीं आएगी, ठीक है ना। तो अभी एक फाइनल होगा, उसके बाद आपकी नई वैकेंसी आएगी, लेकिन आएगी कंफर्म, ये जरूर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, तो ये यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका सात साल पहले मौलिक अधिकार हुआ करते थे, अभी जस्ट आपको बताया है, जिसमें आपका संपत्ति का जो अधिकार था इसको हटा दिया गया। किसको? संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था। तो ये पहले आपको ध्यान रखना है, मौलिक अधिकार हुआ करता था। अब कैसा अधिकार है? अब ये आपका अधिकार है विधिक अधिकार। अगर मैं मौलिक अधिकार की बात करूं तो आपको ध्यान रखना होगा, एक है आपका समता का अधिकार। किसका? आपको छह अधिकारों के बारे में जानना है तो कौन कौन से हैं? समता का अधिकार, जिस बच्चे को नहीं पता एक बार लिखेंगे, ठीक है ना। दूसरा है आपका स्वतंत्रता का अधिकार। क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार लिखेंगे, स्वतंत्रता का अधिकार लिखते जाएंगे जिस बच्चे को जानकारी नहीं है, ठीक है ना। शोषण के विरुद्ध अधिकार, कौन सा? शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है ना। आपका है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है ना। पांचवा है आपका अल्पसंख्यक के हितों का अधिकार, अल्पसंख्यक के हितों का अधिकार, हितों का अधिकार। और छठा है आपका क्या? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। छठा अधिकार क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है ना। ये छह अधिकार हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार। पहले सात हुआ करते थे, इसमें संपत्ति के अधिकार को भी शामिल कर लिया गया था। तो ये छह अधिकार आपको लिखने हैं। लाइट नहीं आ रही है, ठीक है ना। तो एक बार सभी बच्चे इन छह अधिकारों को लिखेंगे, जिसको याद नहीं है वो याद रखेगा। कभी-कभी मैच द फॉलोइंग आपसे करा देता है, मैच द फॉलोइंग में भी डायरेक्टली आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये आपको लिखना है। चलिए, यहां तक किसी को कोई डाउट है तो एक बार बताएंगे। आर्मी वाले बच्चे जरूर बताइएगा, अगर आपको कोई इसमें डाउट है तो आपको वो डाउट क्लियर किया जाएगा, जल्दी से बताएं। बहुत बढ़िया, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुतुबुद्दीन, जो कुतुब मीनार है किस प्रसिद्ध शासक ने इसको पूरा किया था? क्वेश्चन को पढ़ना ये क्या कहना चाहता है, वो कह रहा है कि इसको पूरा किसने किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको पूरा किया, इल्तुतमिश ने इसको पूरा किया, फिरोज शाह तुगलक ने इसको पूरा किया, या अलाउद्दीन खिलजी ने इसको पूरा किया। Which famous ruler had complete Qutub Minar? जो कुतुब मीनार है कहाँ पर है आप सभी जानते हैं, दिल्ली में है, ठीक है ना। इसको जो शुरू कराया गया था या इसकी जो नींव रखी थी ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसकी नींव रखी गई थी, लेकिन इसको जो पूरा कराने का काम किया गया ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। किसके द्वारा? इल्तुतमिश के द्वारा इसको पूरा कराने का कार्य किया गया था। इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। लिखेंगे यहां पर इसकी जो नींव रखी, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसकी जो नींव है ये किसने रखी है या इसकी शुरुआत किसने की, तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसको शुरू किया गया था, ध्यान रखिएगा। लेकिन पूरा किसने किया? इल्तुतमिश ने। और इसका जो मरम्मत कार्य कराया गया था तो ये कह सकते हैं फिरोज शाह तुगलक का भी इसमें योगदान है, ठीक है ना। क्वेश्चन यहां से बनता है कि निम्नलिखित में से किन तीन शासकों ने कुतुब मीनार में योगदान दिया है? कुतुबुद्दीन ऐबक है, इल्तुतमिश है, फिरोज शाह तुगलक है। तीनों का नाम आपको ध्यान रखना होगा, एक भी नाम आप नहीं भूलिएगा, ठीक है ना। तीनों ही आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाते हैं। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम जल्दी से बताएंगे। ऐप पर लाइव नहीं होती भाई, उसमें रिकॉर्डेड क्लास आपको मिलती है, लाइव क्लासेस नहीं होती, आपको रिकॉर्डेड क्लास वहां पर मिलेगी, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, हाँ मरम्मत फिरोज शाह तुगलक, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का जो महल है जिसको सांची का स्तूप आप कहते हैं, ये कहां पर है, किस प्रदेश में है? उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में। The place stupa of Sanchi is located कहां पर है, जल्दी से बताएं। हाँ, उनको मरम्मत ही कहा जाता है, पूरा कराना उनको कहा जाता है। मरम्मत का जो है वहां पर जो है ऑप्शन आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो वो दोनों चीज मैंने आपको बता दी। उसकी जो मंजिल है फोर्थ और फिफ्थ मंजिल, उसका निर्माण उसी ने कराया नो डाउट, लेकिन उसको मरम्मत कार्य की श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है ना। चलिए रियासीन अशोका ने बनवाया, बहुत बढ़िया। रा, रायसीन, सिरियासीन नहीं रायसीन, ठीक है ना, एमपी में। कहां पर है रायसीन? अशोका ने इसको बनवाया है। कहां पर? मध्य प्रदेश में है रायसीन, रायसेन जगह यहां पर पड़ती है। और ये इसको किसने बनवाया था? इसको सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था। किसके द्वारा? सम्राट अशोक के द्वारा इसको बनवाया गया था, अगर आपके ध्यान हो, ठीक है ना। सांची का स्तूप इसको कहा जाता है, ठीक है। चलिए, स्तूप आप समझिएगा एक तरीका से ये आ, आप कह सकते हैं इसकी जो आकृति आपको देखने को मिलेगी कुछ इस प्रकार की आकृति आपको देखने को मिलेगी। जैसे ये बेस हुआ तो इस प्रकार की आपको यहाँ पर आकृति मिलेगी, ये स्तूप आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। इसको स्तूप कहा जाता है, ठीक है। चलिए, चीजें क्लियर हैं, जल्दी से बताएंगे, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाँ, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर जो है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर इसको कहा जाता है, जो जैन धर्म को संबंधित है, जैन धर्म से ये संबंधित है। ये किस राज्य में है प्रसिद्ध दिलवाड़ा का जैन मंदिर? ये राजस्थान में है, उत्तर प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है। तो the famous Dilwara temple is located as, कहां पर स्थित है? जिसको बनवाया गया था भीमदेव प्रथम के शासनकाल में। किसके? भीमदेव राजा हुआ करते थे, चंदेल शासक, चंदेलों का उस समय वहां पर शासन था। ये बात है एक हजार ईस्वी की, ठीक है ना। एक हजार बाईस ईस्वी में इसको विमल शाह के द्वारा बनवाया गया था। किसके द्वारा? विमल शाह के द्वारा। और ये कहां पर स्थित है? ये माउंट आबू में स्थित है। कहां पर? माउंट आबू में ये स्थित है, ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। और इसको किसने बनवाया? विमल शाह ने इसको बनवाया। ये विमल शाह कौन था? ये विमल शाह सामंत था। सामंत था किसका? भीमदेव प्रथम का। किसका? भीमदेव प्रथम का, ध्यान रखेंगे। भीमदेव प्रथम जो थे ये चंदेल शासक थे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। कौन थे? ये चंदेल शासक थे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। हाँ, राजस्थान वाले बच्चों को जानकारी होना चाहिए, अपनो राजस्थान, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन का मतलब होता है उपदेश कहां पर दिया? जो महात्मा बुद्ध थे इन्होंने अपना जो उपदेश दिया, सर्वप्रथम उपदेश इनके द्वारा जो दिया गया ये कहां पर दिया गया? गया में, सारनाथ में, पाटलिपुत्र में, वैशाली में। Where did the Buddha's given first sermon इसको बोला जाता है, कहां पर दिया गया है? काफी इजी क्वेश्चन है, कई बार आपको एग्जाम में बताया जा चुका है, ठीक है ना। जल्दी से एक बार बताने का प्रयास करेंगे कहां पर इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था।
ठीक है ना। चलिए, सारनाथ कहां पर इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया जिसको धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया। इनका जो पहला उपदेश था इसको धर्म धर्म चक्र परिवर्तन कहा और इसको सारनाथ में ही दिया गया था, ध्यान रखिएगा। उसको ऋषि पत्तनम भी कहा जाता है। सारनाथ को क्या कहा जाता है? ऋषि पत्तनम भी कहा जाता है। और इन्होंने अपनी जो जन पाली भाषा थी, इनकी जो सामान्य या आप जन कह सकते हैं जो जन भाषा थी ये पाली भाषा थी, इस भाषा में ही उन्होंने अपना उपदेश दिया था। इनका जो जन्म हुआ उसको किससे, किस प्रतीक चिन्ह से या किस सिंबल से दर्शाया जाता है, आपके लिए क्वेश्चन है, एक बार बताएंगे। जिनके जन्म को हम किससे दर्शाते हैं एक बार बताइएगा, ठीक है ना। उसको कमल से दर्शाते हैं या बैल से उसको दर्शाते हैं या उसको स्तूप से दर्शाते हैं, किसके द्वारा वो दर्शाया जाता है एक बार बताएंगे। जल्दी से सभी बच्चे आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया। हाँ, इनका जो जन्म हुआ था ये लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है ना। कहां पर? लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, जो कि कहां पर है? नेपाल में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। बुल से, बहुत बढ़िया, बुल से या कमल से इनका जो जन्म है इसको हम प्रतीक चिन्ह के रूप में मानते हैं। या तो कमल इसको माना जाता है या इसको बैल या बुल जिसको हम कहते हैं उससे इसको माना जाता है। और घोड़ा जो है इनके जीवन काल में आया जब ये घर त्याग इन्होंने किया था, गृह त्याग इन्होंने जब किया तो घोड़े का जो प्रतीक चिन्ह है ये इसके रूप में जाना जाता है। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो एक बार पूछिएगा, जल्दी से बताएंगे। अगर किसी बच्चे को यहां तक कोई किसी प्रकार की परेशानी है तो जल्दी से एक बार बताएं, जल्दी से आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया भाई, चलिए बुल, हाँ ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? एशिया कॉन्टिनेंट की हम बात कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि पूरे विश्व में सात कॉन्टिनेंट है, जिसमें सबसे बड़ा जो कॉन्टिनेंट है ये एशिया कॉन्टिनेंट है। कल हमने बात की थी आ, अफ्रीका महाद्वीप की, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, जिसको अंधकार में या अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। उसको क्यों कहा जाता है उसका रीजन मैंने आपको बताया था। आज हम बात करेंगे आपका जो एशिया कॉन्टिनेंट है, एशिया कॉन्टिनेंट की जो सबसे बड़ी नदी है ये कौन सी है। चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए हैं, इंडस नदी है, यांगटीसी नदी है या होंग हांग होंग नदी है, गंगा नदी है। Which is the largest river of India, ठीक है ना, एशिया सॉरी। तो सबसे बड़ी जो नदी है ये कौन सी नदी है जल्दी से बताएंगे। बहुत बढ़िया भाई, जल्दी से बताने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या होगा तो ध्यान रखिएगा ये यांगसी नदी इसको कहा जाता है। कौन सी नदी? यांगसी इसको नदी कहा जाता है, जो कि चाइना में है। कहां पर है ये? चाइना में है, चीन में है। और ये अपना जो पानी है ये प्रशांत महासागर में अपना पानी छोड़ती है। कहां पर? प्रशांत महासागर में ये अपना पानी छोड़ती है, ध्यान रखिएगा। और भारत की सबसे बड़ी की नदी हम बात करें तो भारत की सबसे बड़ी जो नदी है ये कौन सी नदी है? गंगा नदी है। कौन सी नदी है?
गंगा नदी है। तो यांग सी, ठीक है ना, यांग सी भी इसको कहा जाता है। ये टै जो इसमें बीच में है ये नहीं आपको मिलेगा, तो यांग सी भी इसको हम कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फसलों का आवर्तन क्यों अनिवार्य है? जो फसलों का आवर्तन होता है, आवर्तन का मतलब होता है फसल चक्र जिसको हम कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसको फसल चक्र कहा जाता है, फसल चक्र जिसको कहा जाता है, इसको हम आवर्तन कहते हैं। ये क्यों अनिवार्य होता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे, सभी बच्चे आंसर करेंगे। मोस्टली बच्चे जो है आप रिलेटेड हैं कृषि से, जानते भी होंगे, गांव से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, तो आपको पता होगा फसल चक्र जो कराई जाती है ये क्यों कराई जाती है, ठीक है ना। जल्दी से एक बार बताने का प्रयास कीजिएगा। दूसरा आप ध्यान रखेंगे SSC maker पर आपके लिए जो अग्निवीर के लिए क्लासेस चलती हैं, ये 12 बजे आपकी Maths और रीजनिंग के लिए क्लासेस चलती है, शाम 6 बजे आपकी जो क्लास होती है ये जीके जीएस की क्लास होती है, ठीक है ना, जिसमें General Science भी हम डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए अपनी क्लासेस जो भी आपको कराई जाती है उसके नोट्स आप बनाएं, और आप एक का जो बैचेस है, ठीक है ना, बैच में अग्निवीर के बैच में आपकी वहाँ पर भी क्लासेस चल रही हैं, वो थोड़ा डीप आपको वहाँ पर कराई जाती है, ठीक है ना। चलिए, तो ध्यान रखिएगा जो आपकी मिट्टी होती है, आपकी जो मृदा है जिसको हम मिट्टी कहते हैं, इसकी उर्वरता बढ़ाने के लिए, ठीक है ना, फसल चक्र का यूज किया जाता है, फसल चक्र का यूज किया जाता है, आपको ध्यान रखना होगा। मिट्टी की जो उत्पादन क्षमता है इसको बढ़ाए रखने के लिए, बढ़ाए रखने के लिए इसका हम यूज करते हैं। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो एक बात बताइएगा। To increase fertility of the soil, Priya Chandakar, बहुत बढ़िया भाई, ठीक है ना। तो सभी बच्चे आंसर राइट कर रहे हैं, ए इसका ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका होगा, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है भारत और पाकिस्तान को, भारत और चाइना को, बांग्लादेश और पाकिस्तान को, बांग्लादेश और भारत को। तीन बीघा कॉरिडोर कनेक्ट किसको कनेक्ट करेगा? कल हमने बात करी थी मैकमोहन रेखा की, रेड क्लिफ रेखा की और डूरंड रेखा की। आज हम बात करेंगे किसकी? तीन बीघा कॉरिडोर की। ये तीन बीघा कॉरिडोर कहां पर है जल्दी से बताएंगे मिस्टर चौधरी, नो प्रॉब्लम। चलिए बहुत बढ़िया, तो तीन बीघा कॉरिडोर के बारे में बताएंगे सर एक बार और, क्या बताना है एक बार और जल्दी से बताएं। तीन बीघा कॉरिडोर कहां पर स्थित है, ठीक है ना, डी ऑप्शन बहुत बढ़िया। बांग्लादेश और भारत के बीच में ये अभी भूमि जो हुआ था, भूमि विवाद इसको कहा जाता था पहले 2011 में, यहाँ पर भूमि जो हमारी जमीन है, ठीक है ना, जिस पर विवाद था उसको चेंज किया गया था, इंटरचेंज उसको किया गया था। तो ये तीन बीघा कॉरिडोर पश्चिम बंगाल और आपके बांग्लादेश की सीमा पर कुछ क्षेत्र था जो विवादित क्षेत्र था, उसको चेंज किया गया था। इसमें जो ज़्यादा भूमि हमने दी थी वो बांग्लादेश को दी थी, बांग्लादेश से हमें काफ़ी कम भूमि मिली थी, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है किसके बीच में है, तो ये है आपके बांग्लादेश और भारत के बीच में। अगर भारत के राज्य से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत का कौन सा राज्य इसमें इन्वॉल्व है, तो पश्चिम बंगाल इन्वॉल्व इसमें है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया सर, स्क्रीन पहले जैसा कर दीजिए, मतलब मैं समझ नहीं पाया, पहले जैसा आप कैसा स्क्रीन चाहते हैं एक बार बताएं, ठीक है ना। स्क्रीन आपको सही दिख रहा होगा या पूरे पे आप क्वेश्चन चाहते हैं, जल्दी से बताएगा। भारतीय मरुस्थल को कहा जाता है, जो भारत का मरुस्थल है इसको हम क्या कहते हैं? Gobi, Sahara, Thar, Atacama. Indian desert is called. अच्छा, एक क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे सभी बच्चे कि आपको बताना है सहारा मरुस्थल कहां पर है, सहारा मरुस्थल कहां पर है, जल्दी से बताएं, ठीक है ना, जल्दी से एक बार बताएंगे। सर पढ़ने में मन नहीं करता, पता नहीं क्या हो गया। अच्छा चलिए कोई बात नहीं, धीरे धीरे करने लगेगा। टेस्ट सीरीज वगैरह ज्वाइन कीजिए कोई, ठीक है, टेस्ट सीरीज लगाएं, इसमें देखें कितना आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, कितना आप कर पा रहे हैं, तभी आपको थोड़ा सा उसमें होता है। क्वेश्चन छोटा दिखाई देता है यार, छोटा नहीं काफ़ी सही दिख रहा होगा, उसको पोर्ट्रेट करके आपको देखना है अपने फ़ोन को। थार मरुस्थल कौन सा मरुस्थल है? थार मरुस्थल है, ध्यान रखिएगा भारत का कौन सा थार मरुस्थल है जो कि भारत और भारत के साथ ये पाकिस्तान में भी फैला हुआ है। ध्यान रखिएगा, कभी आप सोचो केवल भारत में ही है, ये भारत के साथ साथ में पाकिस्तान में भी ये फैला हुआ है। अगर भारत की हम बात करें तो भारत के इसमें आपका राजस्थान आपका आ जाएगा, ठीक है ना, आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा, आपका हरियाणा का कुछ क्षेत्र आ जाएगा, कुछ क्षेत्र आपका यहाँ पर गुजरात का आ जाएगा, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर पाकिस्तान में भी ये फैला हुआ है थार मरुस्थल। और जो सहारा मरुस्थल है ये कहाँ पर है? ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में स्थित, सॉरी अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है हाँ उसमें ये स्थित है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सूर्य से पृथ्वी को उष्मा क्यों प्राप्त होती है? क्या को क्या कहते हैं? जो प्राप्त होती है उसको क्या कहा जाता है? जो सूर्य से पृथ्वी पर जो उष्मा आती है, जो किरण आती है, उसको हम क्या कहते हैं? ताप विकिरण कहते हैं, आतापन उसको कहा जाता है, अवरक्त उसको कहा जाता है, या सौर्य विकिरण उसको कहा जाता है। उसको किस नाम से जाना जाता है? एक बार सभी बच्चे आंसर करने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जल्दी से आंसर करेंगे कि इसको हम किस नाम से जानते हैं। बहुत बढ़िया, उसको हम क्या कहते हैं? Question number बारह, साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट। बहुत बढ़िया भाई, जल्दी से आंसर करेंगे। सी ए। चलिए ध्यान रखिएगा, जो पृथ्वी पर सूर्य से उष्मा आती है, किरण आती है, उसको हम क्या कहते हैं? सौर्य विकिरण उसको कहा जाता है, सौर्य विकिरण उसको कहते हैं। या आपको सौर्य ऐसे भी मिल सकता है, सौर्य विकिरण या सूर्य विकिरण भी आपको मिल सकता है, तो उसको सूर्य विकिरण कहा जाता है, जो हमें सूर्य से ऊर्जा प्राप्त होती है, उष्मा प्राप्त होती है, ठीक है ना। तो इसको हम सोलर रेडिएशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सोलर रेडिएशन इसको कहा जाता है। यहां तक किसी को कोई डाउट है, ये एक शब्द है जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। जैसे आपको ध्यान रखना है, कभी-कभी किस तरह के क्वेश्चंस भी पूछता है, इसको क्या कहते हैं, परिभाषित शब्द इनको कहा जाता है। परिभाषा सिर्फ आपको बतानी होती है किसकी परिभाषा या इसको हम क्या कह सकते हैं, क्या इसको कहा जाता है। चलिए, यहां पर दिन तथा रात एक समान होते हैं, ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो आपको निम्नलिखित में से दिया गया है?
कि यहाँ पर दिन और रात एक समान होंगे, बराबर होंगे, इक्वल होंगे। ध्रुव है, ठीक है ना, ये आपकी पृथ्वी है, पृथ्वी का ये आपका ध्रुव वाला क्षेत्र है, यानी कि इसको नॉर्थ पोल हम कहते हैं, नॉर्थ पोल या उत्तरी ध्रुव इसको कहा जाता है। ये आपका क्या है, ये आपका दक्षिणी ध्रुव है जिसको साउथ पोल हम कहते हैं, दक्षिणी ध्रुव इसको हम कहते हैं। ये आपकी जीरो डिग्री इक्वेटर लाइन है जिसको विषुवत रेखा कहते हैं। कौन सी रेखा? इसको विषुवत रेखा कहा जाता है। तो आपको बताना है कि कौन सी ऐसी रेखा है, ठीक है ना, ये आपकी कर्क रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा है, और ये आपकी यहाँ पर मकर रेखा है जो कि साढ़े तेईस डिग्री साउथ में स्थित है। तो यहाँ पर आप बताइएगा कि दिन रात कहाँ पर बराबर होंगे, डी है, ठीक है ना। चलिए, तो आपकी जो जीरो डिग्री है इसको इक्वेटर लाइन कहा जाता है, इक्वेटर लाइन इसको हम कहते हैं। और यहाँ पर सूर्य की किरणें बराबर पड़ती हैं, जहां पर सूर्य की किरणें बराबर पड़ेंगी वहां पर दिन रात बराबर होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। साढ़े तेईस डिग्री हमारी जो पृथ्वी है ये झुकी हुई है, यह भी आपको ध्यान रखना है। कितनी? साढ़े तेईस डिग्री के लगभग ये आ, जो हमारी पृथ्वी है ये अपने अक्ष पर झुकी हुई है। आपके जो दोनों पोल हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, यहाँ पर जो है सूर्य की किरणें नहीं पहुंच पाती, इसलिए यहाँ पर जो प्रदेश हैं ये ठंडे प्रदेश हैं, इनको टुंड्रा प्रदेश भी कहा जाता है। लेकिन आपका जो ये विषुवत रेखा है, ये जीरो डिग्री विषुवत रेखा है, यहाँ पर जो भी देश पड़ते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी होती है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पर जो सूर्य है ये बिल्कुल उसके सिर पर चमकता है, बिल्कुल सरल भाषा में अगर देखा जाए तो, इसीलिए यहाँ पर दिन रात बराबर होते हैं, तो विषुवत रेखा पर बराबर होते हैं, ठीक है ना। तो ये होगी आपकी भूमध्य रेखा भी इसको कहा जाता है। क्या? भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा भी इसको कहते हैं। कोई डाउट है तो एक बार पूछिएगा जल्दी से। इक्वेटर लाइन इसको कहा जाता है, किसी को डाउट है तो बताएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, SSC GD वाले बच्चे कोई भी इसको गलत नहीं करेगा, ठीक है ना, सभी बच्चे इसका आंसर सही करेंगे। वॉइस मिसमैच हो रहा है, वॉइस मिसमैच हो रहा है तो एक बार अपना जो यूट्यूब है उसको क्या कीजिएगा, रिफ्रेश आप करें, आपकी जो वॉइस मिसमैच है ये सही हो जाएगी, ठीक है। चलिए जल्दी से आंसर करने का प्रयास करें। विषुवत रेखा, बिल्कुल ठीक है। आपकी जो पृथ्वी है ये अपना एक पूरा जो चक्कर करती है, पूरा अपने अक्ष पर ये पूरा जो अपना चक्कर लगाती है कितने समय में लगाती है? तेईस घंटे तीस मिनट में, तेईस घंटे छप्पन मिनट में, छप्पन मिनट व चार दशमलव नौ सेकंड में, तेईस घंटे दस मिनट दो सेकंड में या चौबीस घंटे में। How long does the earth take one round on its axis? ठीक है, बहुत बढ़िया, जल्दी से आंसर करेंगे, बहुत बढ़िया भाई, ध्यान रखिएगा हमारी जो पृथ्वी है एक पूरा चक्कर करती है कितने समय में, ये आपको ध्यान रखना है, तेईस घंटे और आपका छप्पन मिनट चार दशमलव नौ सेकंड में ये अपना एक चक्कर पूरा करती है। कितना?
तेईस घंटे छप्पन मिनट चार दशमलव नौ सेकंड में ये एक चक्कर अपना पूरा करती है, ठीक है ना, जिसको भ्रमण कहा जाता है या परिक्रमण उसको कहा जाता है। दो शब्द हैं, एक दिन में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? भ्रमण कहते हैं या परिक्रमण कहते हैं? जल्दी से बताइएगा। इसको भ्रमण कहा जाएगा या परिक्रमण कहा जाएगा? और एक साल में जो दूरी तय की जाती है इसको भ्रमण कहते हैं या परिक्रमण कहते हैं? दोनों में से अगर एक को आपको पता है तो आप उसको बिल्कुल सही कर देंगे। ये दो शब्द यूज किए जाते हैं जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है उसको क्या कहा जाता है, और पृथ्वी एक साल में जो सूर्य का चक्कर लगाती है उसको क्या कहा जाता है? जल्दी से बताइएगा। भ्रमण, जल्दी से आंसर करना, ठीक है। आज का होमवर्क है आपको एक दो चीज क्वेश्चन जो है जानकारी लेके आनी है कि दिन रात किस वजह से होते हैं। शायद ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया भी है, तो आपको बताना है कि जो पृथ्वी पर दिन रात जो होता है किस वजह से होता है, ये आपको बताना है। और पृथ्वी एक साल में जो चक्कर पूरा करती है उसको भ्रमण कहा जाएगा या परिक्रमण उसको कहा जाएगा, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिए, सूर्य का जो सूर्य है इसका पृष्ठीय तापमान कितना आंका गया है? जो उसका तापमान होता है इसका आंका जो आंका गया ये कितना आंका गया? 600 डिग्री का आंका गया, बारह सौ, बारह हजार डिग्री आंका गया, 18,000 डिग्री इसको आंका गया या 24,000 डिग्री इसको आंका गया है। जिसका जो पृष्ठीय यानी कि बाहरी क्षेत्र का जो तापमान है ये कितना है? अगर इसके केंद्र के तापमान की हम बात करें तो ये 15,000 कितना, 15,000 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड होगा। कितना? 15,000 मिलियन डिग्री सेल्सियस इसका ये तापमान होने वाला है। बाहरी क्षेत्र की हम बात करें तो केवल बाहरी बाहरी क्षेत्र का इसका 6000 डिग्री सेल्सियस है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। कितना? 6000 डिग्री सेल्सियस है। और अगर इसके केंद्रीय भाग की हम तापमान की बात करें तो देखिएगा इसका तापमान कितना होता है। इसका तापमान होता है 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस। आप अंदाजा लगा सकते हैं अगर सूर्य की किरणें या सूर्य के पास आप चले गए तो आपका क्या हाल होने वाला है या किसी का भी क्या हाल होने वाला है, ठीक है। तो वो आपको क्या कर देगा, आपका राख बना देगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन प्राकृतिक ईंधन है? कोल गैस है, टार है, कोक है, पेट्रोलियम है। Which of the following is natural gas? Coal gas कहा जाएगा, टार, कोक या पेट्रोलियम, उसको क्या कहते हैं? ठीक है ना, जल्दी से बताएं इसको क्या कहा जाता है जो प्राकृतिक आपका ईंधन होते हैं।
प्राकृतिक ईंधन की हम बात करें, जैसे आपका नेचुरल गैसेस हो गई, पेट्रोलियम आपका हो जाता है, उसमें कोयला आपका हो जाएगा, क्योंकि जो कोयला है ये काफ़ी हज़ारों साल बाद तैयार होता है, जो कि जीव जंतु और पेड़ पौधों के जमाव के बाद, अरसे लंबे तक जमाव के बाद ये कोयला तैयार होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो इसमें जो पेट्रोलियम है ये क्या हो जाएगा, पेट्रोलियम आपको ध्यान रखना है, पेट्रोलियम प्राकृतिक ईंधन के रूप में यूज किया जाता है। किसके? पेट्रोलियम जो है ये प्राकृतिक ईंधन के रूप में यूज किया जाता है, ध्यान रखिएगा। बहुत बढ़िया भाई। कोक और टार जो है ये कोयला व लकड़ी के भजन से, भजन यानी कि उनको फूंकने के बाद तैयार किया जाता है, जो आपका कोर है और टोर है, ठीक है ना, कोर और आपका टोर। चलिए, एक साल को परिक्रमण गति, बहुत बढ़िया भाई। चलिए पेट्रोलियम, हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः क्या होती है? Carbon dioxide, monoxide, carbon monoxide, methane, nitrogen व ऑक्सीजन का गैस का मिश्रण होता है। The gas use in cooking in mainly carbon dioxide इसको कहा जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड कहा जाएगा, मीथेन कहा जाएगा, nitrogen and oxygen gas mixture जो आपके घरों में यूज होती है। अक्सर आपने देखा भी होगा जब आप रसोई पर गैस बनाते हैं या कहीं पर आपने जो गोबर गैस होती है उस पर भी देखा होगा, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाली गैस है वो मीथेन गैस है। कौन सी गैस है? उसको मीथेन गैस कहा जाता है। और गोबर में मीथेन गैस की अगर मात्रा की हम बात करें तो ध्यान रखेंगे मीथेन गैस की जो मात्रा है ये 50 से 75% तक की मात्रा इसमें पाई जाती है। किसमें? गोबर में मीथेन गैस की जो मात्रा होती है ये लगभग 50% से 75% के बीच में पाई जाती है। मीथेन गैस एक रंगहीन, स्वादहीन और गंधहीन गैस होती है। अच्छा, जो गैस सिलेंडरों में जो जब वो लीक होता है उसमें से जो स्मेल आती है वो किस गैस की आती है, किस पदार्थ के कारण उसकी जो बदबू है, सुगंध है आप कह सकते हैं, जिससे पता चलता है कि भाई गैस लीक है, वो किसके कारण से आती है? जल्दी से बताएं, जल्दी से एक बार बताएंगे। बहुत बढ़िया भाई, मीथेन के कारण। हाँ, मीथेन गैस ही है। हाँ, ये रंगहीन होती है, स्वादहीन होती है, ठीक है ना, गंधहीन होती है प्रोपेन ब्यूटेन के कारण। चलिए सी एच फोर, धान के खेत से भी मीथेन गैस ही निकलती है, ठीक है ना, जहां पर पशु होते हैं वहां पर भी मीथेन गैस ही निकलती है, ठीक है। गैस में स्वाद भी होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है ना, गैस में कौन कहता है स्वाद नहीं होता। मार्केप्टन के कारण, जो मीथेन गैस में मार्केप्टन एक पदार्थ या कह सकते हैं एक विषैली गैस है जिसके कारण सुगंध आती है, तो उसके कारण ये होता है। चलिए, कच्ची चीनी का रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह लकड़ी का चारकोल, चीनी का चारकोल, एनिमल चारकोल या नारियल चारकोल, ठीक है ना। जब आपने देखा होगा, जब आप दुकान पर जाते हैं, प्रोविजन प्रोविजन स्टोर पर आप जाते हैं, तो आप बोलते हैं कि हमें चीनी चाहिए, चीनी यानी कि शुगर चाहिए, वो भी सफ़ेद वाली चाहिए, ठीक है। तो उसको जो सफ़ेद किया जाता है वो नेचुरल नहीं होता, उसको आ, पद, केमिकल के द्वारा उसको आ, एक तरीका से सफ़ेद वाइट कलर का आपको दिखाया जाता है, जिससे आप उसको देख के काफ़ी प्रभावित हो और उसको खरीदे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको वो नेचुरल फॉर्म में मिले। नेचुरल जो चीनी होती है उसका रंग या तो आपको पीला, हल्का पीला दिखाई देगा या थोड़ा सा आपको ग्रे कलर में दिखाई देगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं है, तो ज़्यादा वाइट चीनी का यूज़ नहीं करना चाहिए, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसमें केमिकल का यूज़ हुआ होता है, उसको केमिकल के द्वारा क्लीन किया जाता है, तो एनिमल चारकोल का उसमें यूज़ किया जाता है, जिससे वो वाइट शुगर बन जाती है। क्या बन जाती है? वाइट शुगर बन जाती है, जिससे आप देखकर उसको काफ़ी प्रभावित हो जाते हैं कि भाई ये असली चीनी है, अच्छी चीनी है। चलिए, खुले में कुछ देर तक दूध रख कर रखा, कुछ देर रखा दूध खट्टा हो जाता है, किसके कारण से? कार्बोनिक अम्ल के कारण, लैक्टिक अम्ल के कारण, साइट्रिक अम्ल के कारण या एसिटिक अम्ल के कारण। Milk keep the in the open form some time turns sour, यानी कि जो खट्टा होने का कारण है ये क्या कारण हो सकता है, जल्दी से बताइएगा। चलिए जल्दी से बताएंगे, फिर बताएंगे गैस का जो स्वाद होता है किस प्रकार का होता है, थोड़ा सा अलग चीज़ें हैं, फिर आपको बताया जाएगा। कल क्वेश्चन कराते हैं उसमें आपको बता दिया जाएगा, ठीक है ना। चलिए, हाँ बहुत बढ़िया। जो आप दूध ओपन यानी कि बाहर उसको रख देते हैं तो उसमें जो कुछ विषाणु चीज़ें कह सकते हैं कि कुछ बाह्य जो पदार्थ है उसमें मिल जाने के कारण, उसमें लैक्टिक अम्ल के कारण लैक्टिक अम्ल एक्टिव हो जाता है, तो ये उसमें खट्टापन ला देता है। क्या ला देता है? उसमें खट्टापन ला देता है। ध्यान रखिएगा, कुछ सूक्ष्म जीवों के दूषित हो जाने के कारण, यानी कि जो कुछ सूक्ष्म जीव हैं ये उसमें मिल जाते हैं, जिससे आपका जो लैक्टिक एसिड है ये एक्टिव होता है, उससे ये खट्टा हो जाता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? मोस्टली बच्चे शायद जानते होंगे, जो बच्चे आ, खेती वगैरह थोड़ा सा इन्वॉल्व हैं या खेती करते हैं, घर में जिनकी खेती होती है वो शायद ज़रूर जानते होंगे। जब आप खेत में यूरिया डालना जाते हैं तो उसका जो बोरा होता है, कट्टा जो होता है जिसको बोरा बोलते हैं, उस पर लिखा होता है, उस पर लिखा होता है इसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा है ये कितनी है, तो आपने देखा होगा सिक्सटी पॉइंट नाइन प्रतिशत, ठीक है ना, सिक्सटी पॉइंट नाइन प्रतिशत यानी कि लगभग सैंतालीस प्रतिशत तक इसमें क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। सॉरी सिक्सटी फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन प्रतिशत तक इसमें नाइट्रोजन की मात्रा होती है। तो लगभग सैंतालीस प्रतिशत इसमें यूरिया में क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। कितना? सैंतालीस प्रतिशत के। और एक्चुअल अगर पूछ लिया जाए तो फोर्टी सिक्स दशमलव पॉइंट सेवन प्रतिशत इसमें नाइट्रोजन की मात्रा होती है। तो एग्जैक्ट भी आप लिखिएगा, कभी-कभी एग्जैक्ट भी पूछ लिया जाता है, एग्जैक्ट भी पूछ लिया जाता है। सर एक बार बताएं, दिल्ली पुलिस के बारे में आपको जानकारी दे दी जाएगी, थोड़ा सा आप इंतजार करें, ठीक है ना, थोड़ा सा इंतजार करना है, कब से क्लासेस चलेगी, कैसे होगा, ये सारी चीज़ें आपको करा दी जाएगी। अभी थोड़ा सा आपको इंतजार यहाँ पर करना होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डीएपी में कितने प्रतिशत फास्फोरस तथा नाइट्रोजन होता है? डीएपी, डीएपी यानी कि कुछ बच्चे शायद इसको डाई के नाम से भी जानते हैं, अगर लोकल भाषा की हम बात करें कुछ बच्चे ऐसे होंगे, ठीक है ना, जो जानते होंगे कि डाई इसको कहा जाता है, डाई, डीएपी को डाई बोला जाता है। ये एक मिक्सचर होता है जिसमें फास्फोरस है, नाइट्रोजन है, ठीक है ना, अमीनो एसिड भी इसमें मिल जाता है, ठीक है ना, और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें मिक्सचर जिसको बोला जाता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट जिसको हम बोलते हैं, ये उसका यूज होता है खेतों में। तो इसमें जो फास्फोरस की मात्रा है और नाइट्रोजन की जो मात्रा है ये कितनी होती है, जल्दी से बताएं डीएपी में, ठीक है ना। आ, अभी एक बार फॉर्म आने दें, आपको पता चल जाएगा। हो सकता है कि आपका 50 परसेंटाइल में भी एग्जाम फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाए, तो आपको आ, हार नहीं माननी है, पीछे नहीं हटना है। हो सकता है इस पर भी वैकेंसीज आ जाएं आपके लिए, वो, वो भी सफिशिएंट हो जाए, ठीक है ना। तो फास्फोरस की अगर हम बात करें तो ये आपका 46 से तिरपन परसेंट तक इसमें पाया जाता है। जो फास्फोरस होता है ये कितना होता है, ये लगभग 46 परसेंट के आसपास तक पाया जाता है। कितना फास्फोरस होता है आपका 46 से तिरपन परसेंट के बीच में। किसके? तिरपन परसेंट के बीच में। अगर नाइट्रोजन की हम बात करेंगे तो नाइट्रोजन इसमें पाया जाता है 18 से 21 प्रतिशत के बीच में, ठीक है ना। कितना? 18 से 21 प्रतिशत के बीच में, यानी कि इसका जो मिक्सचर है इतना आप कॉम्बिनेशन इसका कर सकते हैं। इसका रीजन क्या है, ये जो परसेंटेज का फ्लक्चुएशन है ये इसलिए है क्योंकि इसको घर पर भी बनाया जा सकता है, ठीक है ना। अगर आपको पता है कि इसमें क्या क्या डाला जाता है तो आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। यूरिया अलग से लाकर फास्फोरस सल्फर को अलग से मिक्स करके इसको डाल सकते हैं। तो ये एक यहाँ पर मात्रा बनाई जाती है, ठीक है ना। ये यहाँ पर एक मात्रा बनाई जाती है अगर आपको ध्यान हो तो, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है, यानी कि जो आर्टिफिशियल वर्षा कराई जाती है ये किस कारण से कराई जाती है, क्या उसमें यूज किया जाता है? सल्फर ब्रोमाइड उसमें यूज करते हैं, अमीनियो नाइट्रेट उसमें यूज किया जाता है, सिल्वर आयोडाइड उसमें यूज किया जाता है, या उपयुक्त सभी। The substance used for artificial rain is, ठीक है ना, इसको यूज किया जाता है जिसके बाद आप कृत्रिम वर्षा यानी कि बिना बादलों के भी आप वर्षा, बादलों के नहीं, बिना मौसम के भी आप वर्षा करा सकते हैं, ठीक है। जल्दी से बताइएगा।
जल्दी आंसर करेंगे। ट्रिक, ट्रिक क्या है, ट्रिक क्या होता है? हाँ चलिए, इस पर जो यूज किया जाता है सिल्वर आयोडाइड का यूज किया जाता है। किसका? सिल्वर आयोडाइड का इसमें यूज किया जाता है, जिसको क्लाउड, जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं इसको? क्लाउड सीडिंग इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्लाउड सीडिंग इसको कहा जाता है। लिखेंगे इसको क्लाउड सीडिंग हम कहते हैं। और बादलों पर, बादलों पर हवाई जहाज के माध्यम से, एरोप्लेन के माध्यम से इस पदार्थ का क्या किया जाता है? हवाई जहाज के माध्यम से बादलों पर इस पदार्थ का छिड़काव किया जाता है, जिससे कृत्रिम रूप से वर्षा हो जाती है। ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। ये जो पदार्थ है हवाई माध्यम से, हवाई जहाज के माध्यम से, जहां पर बादल होते हैं, बादलों पर इसका छिड़काव होता है, छिड़काव करने के बाद वर्षा हो जाती है। ठीक है ना, इसी को कहा जाता है क्या? सिल्वर आयोडाइड इसको कहा जाता है। चलिए, इसका छिड़काव किया जाता है। बहुत बढ़िया, नहीं पता, पता चल गया, इसको लिखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? एड्रिनल है, थायराइड है, पेंक्रियाज है या पिट्यूटरीज को बोला जाता है। हम हड्डी की बात नहीं कर रहे। आज वाले कुछ क्वेश्चन अलग टाइप के नहीं हैं, अलग टाइप के नहीं हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले टाइप के हैं। आपको मैं यहाँ पर दावे के साथ कहता हूँ कि कोई ना कोई जो भी बच्चा देख रहा है, दो चार क्वेश्चन यहाँ से आपके अपने सही करके आएगा। ठीक है ना, जो भी बच्चे यहाँ सही से इसको देख पा रहे हैं, सही से समझ पा रहे हैं, तो दो चार क्वेश्चन आपके यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपके मिल जाएंगे, ये गारंटी है, क्योंकि क्वेश्चन इस प्रकार के ही पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्या कि मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि किसको हम कहते हैं? एड्रिनल को, थायराइड को, पेंक्रियाज को या पिट्यूटरी को कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, पिट्यूटरी जो ग्रंथि है, अंतःस्रावी ग्रंथि है, ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि की हम बात कर रहे हैं, हम हड्डी की बात नहीं कर रहे हैं। अगर हड्डी की बात की जाए तो क्या होगा, एक बार बताने का प्रयास करेंगे। हड्डी कौन सी होती है एक बार बताइएगा, ठीक है ना। इसको हम पीयूष ग्रंथि भी कहते हैं। कौन सी? इसको हम पीयूष ग्रंथि भी कहते हैं, पीयूष ग्रंथि। और पीयूष ग्रंथि के साथ साथ आपको ध्यान रखना है, इसको मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसको मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि कब उसे भोजन करना रोक देना चाहिए, वह पीड़ित होता है किस बीमारी से? ठीक है ना, कुछ बच्चे शायद ऐसे होंगे, हालांकि उनको बीमारी नहीं है, कि आप यही भूल जाते हैं कि उसको अब आपको कितना खाना है कितना नहीं खाना है, ठीक है ना। कुछ ऐसे बच्चे जरूर आपने देखे होंगे। तो ये किस बीमारी से पीड़ित होते हैं कि इनको यह नहीं पता चलता कि तुम्हें कब भोजन बंद कर देना है, यानी कि आप थक चुके हैं, अब आपको जरूरत नहीं है, लेकिन उनका माइंड काम नहीं करता, वो खाते जाते हैं। तो उनको जो बीमारी होती है उस बीमारी का नाम है बुलिमिया बीमारी उसको कहा जाता है। कौन सा? बुलिमिया बीमारी उसको कहते हैं जो अपने भोजन पर कंट्रोल नहीं कर पाते, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया। मास्टर ग्रंथि गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स भर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी आप ये सोचे कि गर्ल्स के लिए नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, गर्ल्स उसमें अप्लाई कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है ना। चलिए बुलिमिया बीमारी इसको कहते हैं, ठीक है ना, आपको तो नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलियो का कारण क्या है? जो पोलियो है इसका कारण क्या होता है? जीवाणु के द्वारा होती है, विषाणु के द्वारा होती है, कीटों के द्वारा होती है या कवक के द्वारा होती है। और एक यहाँ पर चीजें आपको ध्यान रखनी है, बुलिमिया। हाँ एक चीज आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस पूछा जाता है कि जीवाणु से होने वाली बीमारी कौन सी है, विषाणु से होने वाली बीमारी कौन सी है, बैक्टीरिया या वायरस से होने वाली बीमारियां, ठीक है ना, फंगस से होने वाली बीमारियां। ये क्वेश्चंस बार बार आते हैं और अग्निवीर में नहीं, ये सभी एग्जाम में आते हैं, चाहे आप सीजीएल की तैयारी करें, आप किसी बैंक की, टीचिंग की, पुलिस की, किसी की भी तैयारी करें, यहाँ से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चंस क्या हैं, आते ही आते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए तो ध्यान रखेंगे जो आपकी जो पोलियो है, ये पोलियो किस प्रकार की बीमारी है? ये विषाणु से होने वाली बीमारी है। किससे? ये विषाणु यानी कि वायरस से होने वाली बीमारी होती है पोलियो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, <clears throat> हाँ, और ये जो पोलियो है ये आपको ध्यान रखना है, आप पोलियो जो है ये दूषित भोजन या जल के कारण भी पोलियो हो सकता है, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं कि ये व-, कुछ यहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि वंशानुगत होता है, इस प्रकार की चीज़ें होती हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। कोई ना कोई आ, आप ऐसा भोजन कर लेते हैं जो दूषित है, पानी ऐसा पी लेते हैं जो दूषित है, उससे पोलियो हो जाता है, जो आपके शरीर के नर्वस सिस्टम को बर्बाद कर देता है। चलिए जापान की उन्नीस सौ तिरानवे में होने वाली मिनी माटा, इसको मिनी माटा या मिनी माता भी कहा जाता है, व्याधि हुई थी, उन मछलियों को खा जाने से कौन सा संक्रमण हुआ था? यानी कि यहाँ पर एक शहर का नाम है मिनी माता, ठीक है ना, मिनी माता एक शहर का नाम है जो कि जापान में था। वहां पर इनमें से कौन सा पदार्थ उस मिनी माता झील में, उस मिनी माता खाड़ी में घुल गया था? घुलने के कारण वो जो पानी है, उस पानी का जो यू, उसमें जो मछलियां थीं उस पानी में उनसे वे प्रभावित हुई। उन मछलियों को जब निकाला गया और जिन व्यक्तियों ने उसका सेवन किया या खाया भोजन के रूप में, उनको भी इस बीमारी से ग्रसित होना पड़ा। तो ध्यान रखिएगा, इसमें जो मिला था उसको पारद या पारा उसको कहा जाता है, मरकरी उसको कहा जाता है। तो मरकरी के मिल जाने से, फैक्ट्री से वहां पर मरकरी निकली, पारा निकला, उसके मिल जाने के कारण, ठीक है ना, वो वहां पर एक मिनी माता खाड़ी है, झील है, वहां पर वो उस पानी का बहाव जो है जाता है, ठीक है ना, फैक्ट्री से सीधा, उसमें जो मछलियां हैं, मछलियों ने उसका सेवन किया, कह सकते हैं उसके अंदर वो गया, ठीक है ना। उसके बाद उन मछलियों को जो बाहर निकाला, ठीक है ना, जिस व्यक्ति ने उसको खाया तो ये रोग वहां पर उनको हो गया था, काफी मौतें वहां पर हुई थी, इसलिए इसको पारा आपको ध्यान रखना है, पारा के कारण ये हुआ था। और सबसे भारी जो पदार्थ होता है ये पारा ही होता है। आपने थर्मामीटर देखा होगा, थर्मामीटर आपने देखा होगा, थर्मामीटर जिससे बुखार फीवर नापा जाता है, उसमें जो वो लाइनिंग चलती है, क्या चलती है, जो आपका टेम्परेचर बताती है। मैं आ, जो एनालॉगी होता है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जो मैनुअल होता है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो उसमें जो लाइनें चलती हैं, जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो उसको बोलना कि मुझे पारा दिखाइएगा, पारा कैसे चलता है, आपको दिखा देगा। तो वो वही पारा है, आप उसको धरती पर डाल देंगे, आप उसको ज़मीन पर डालेंगे तो आप उसको पकड़ नहीं पाओगे, ठीक है ना। आ, अगर मनुष्य के शरीर में वो चला जाता है तो मुश्किल से मुश्किल आप पाँच सेकंड तक जीवित रह पाओगे, पाँच सेकंड के बाद आपकी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए, तो काफ़ी भारी वो होता है। तो ये किसके कारण, ये पारा या पारा जिसको कहा जाता है। दूरदृष्टि जो दोष है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है, किस प्रकार की वस्तु उसको दिखाई नहीं देती। दूर की वस्तु स्पष्ट देखने में, पास की वस्तु स्पष्ट देखने में, दूर व पास दोनों की वस्तु स्पष्ट देखने में, इनमें से कोई नहीं। जिसको दूरदृष्टि दोष होता है वो क्या नहीं कर पाता। Question number twenty seven, question number twenty seven जल्दी से बताएं। अमित सिंह, बहुत बढ़िया भाई, जल्दी से बताएं। दूरदृष्टि दोष से जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसको क्या नहीं होता, उसको पास की वस्तु दिखाई नहीं देती। ध्यान रखना, नाम थोड़ा सा डिफरेंट है, दूरदृष्टि दोष नाम है दूरदृष्टि दोष, लेकिन इस प्रकार की वस्तु को पास की वस्तु दिखाई नहीं देती। अच्छा, इनको दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस की आवश्यकता होती है, एक बार बताइएगा, ठीक है ना। किस प्रकार के लेंस की आवश्यकता होती है दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए, एक बार सभी बच्चे कमेंट करेंगे। परसों आपको ये क्वेश्चन कराया था, तो जल्दी से एक बार आप बताइएगा, ठीक है ना। और दूरदृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया भी कहा जाता है, इसको लिख लीजिएगा। कभी-कभी दूरदृष्टि दोष की जगह आपको इंग्लिश इसका वर्जन मिल जाएगा, हाइपरमेट्रोपिया, मेट्रोपिया इसको कहा जाता है, हाइपरमेट्रोपिया इसको कहा जाता है दूरदृष्टि दोष को। उत्तल लेंस का इसमें यूज किया जाता है, किसका, उत्तल लेंस का। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रानीखेत बीमारी संबंधित है। जो रानीखेत बीमारी है किससे संबंधित है? जैसे आपने खुरपका सुना होगा, खुरपका है, मुंह पका है, तो ये किस में होती है? ये गाय भैंस जो होती है उनमें ये बीमारी पाई जाती है। इसी प्रकार से आपकी जो रानीखेत बीमारी है ये किससे संबंधित होती है? जल्दी से आंसर करेंगे। कॉन्वेक्स, बहुत बढ़िया भाई। उत्तल, उत्तेल नहीं उत्तल, सही लिखें।
हाँ जल्दी से आंसर करेंगे। उत्तल लेंस, खुर पका मुंह पका के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है ना, ये गाय भैंस में होती है, आ, काफी दिक्कत उसमें हो जाती है। तो इसी प्रकार से जो रानी खेत बीमारी है ये मुर्गियों में होती है। किसमें? जो मुर्गियां होती हैं उनमें रानी खेत बीमारियां होती हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एड्स का कारण क्या है? एड्स किससे होने वाली बीमारी है? बैक्टीरिया, जीवाणु से, फफूंदी, फंगस जिसको कहते हैं, वायरस या अमीबा। किसके कारण से एड्स होता है एक बार बताइएगा, जल्दी से आंसर करेंगे। A I D S, acquired immunodeficiency syndrome जिसको कहा जाता है, एक्वायर्ड, हाँ चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है ना, जल्दी से बताएंगे। एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम हम उसको एड्स को कहते हैं, ठीक है। चलिए हैन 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 क्या है? हैन, ठीक है। चलिए तो ध्यान रखिएगा ये किससे होने वाली बीमारी है? वायरस से होने वाली बीमारी है। किससे? ये भी वायरस से होने वाली बीमारी है, ध्यान रखिएगा। किससे होती है? वायरस से। बहुत बढ़िया। चलिए ये आपके जो सेल्स होते हैं उनको डैमेज कर देती है, ठीक है ना, आपकी जो बॉडी की सेल्स होती है उसको डैमेज ये कर देती है। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र है बी ए आर सी, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र, नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र या इनमें से कोई नहीं। भारत का जो पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र है ये कौन सा है ये आपको बताना है, जो कि 1969 में इसको स्थापित किया गया था। तो कहां पर इसको स्थापित किया गया था जल्दी से बताएंगे। तो ये तारापुर आपका परमाणु संयंत्र केंद्र है, जो कि आपको ध्यान रखना है। 1969, कब? 1969 में इसको स्थापित किया गया। क्या आप बता सकते हैं इसको तारापुर जो परमाणु का परमाणु संयंत्र केंद्र है ये कहां पर है? एक बार बताइएगा कि ये कहां पर है, किस राज्य में है? महाराष्ट्र में है, गुजरात में है, उत्तर प्रदेश में है। अच्छा नरोरा कहां पर है? नरोरा परमाणु संयंत्र केंद्र कहां पर स्थित है एक बार बताएंगे, जल्दी से आंसर करेंगे, जल्दी से बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से बताना इसका आंसर। हैदराबाद तेलंगाना में नहीं, महाराष्ट्र में। बहुत बढ़िया भाई, कहां पर है? महाराष्ट्र में। नरोरा कहां पर है आंसर कीजिएगा, जयपुर में नहीं है। चलिए निम्न में से कौन सा रंग जो है ये प्राथमिक रंग नहीं है? प्राथमिक रंग के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, जिनसे मिलकर और रंग बनाए जाते हैं, तो प्राथमिक रंग कौन सा नहीं है? काला, पीला, लाल और नीला, कौन सा प्राथमिक रंग नहीं होता जल्दी से बताइएगा, ठीक है ना। प्राथमिक रंग नहीं होता, वो दो के कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन से बनाया जाता है या दो रंग को मिलाकर उस रंग का निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। जैसे आपने देखा होगा पीला रंग है, मजेंटा रंग है, ठीक है ना, पीला रंग है और मैजेंटा रंग है, ये दो को मिलाकर बनाए जाते हैं। तो बेसिक कलर जो होते हैं आपके ये कौन से होते हैं? ये आपका पीला हो जाता है, लाल हो जाता है और नीला, ये आपके प्राथमिक कलर हैं। कैसे?
ये आपके कैसे कलर हैं? प्राथमिक कलर हैं। काला आपका प्राथमिक कलर नहीं है, ठीक है ना। काला जो है, ब्लैक जो है, ठीक है, ये आपका प्राथमिक कलर नहीं होगा, ठीक है ना। आपकी जो प्राथमिकता है ये काले को लेकर भी वैसे भी जो है काफ़ी खराब ही है, तो ये वैसे ही प्रकृति ने इसको बाहर कर दिया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है किस लेंस के द्वारा? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, जल्दी से बताइएगा किस लेंस के द्वारा इसको दूर किया जा सकता है। हाँ, ब्लैक कलर, नरोरा यूपी में है, ठीक है ना। कहां पर है? नरोरा यूपी में है, ध्यान रखिएगा, बहुत बढ़िया। तो निकट दृष्टि दोष जो होता है ये किस लेंस के द्वारा इसको दूर किया जा सकता है? अवतल लेंस के द्वारा। किस लेंस के द्वारा? अवतल लेंस के द्वारा इसको दूर किया जा सकता है। बहुत बढ़िया भाई। चलिए, काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं, है ना। चलिए, हाँ, यूपी में हमारा गांव है, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, तो ये अवतल लेंस का इसमें प्रयोग किया जाता है जो निकट दृष्टि दोष होता है, ठीक है ना। निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं देती, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम वेवलेंथ किस रंग की होती है? मैंने आपको बताया था जो आपके कलर हैं, इन कलर में सबसे ज्यादा जो वेवलेंथ होगी ये रेड कलर की होगी। वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य जिसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तरंग दैर्ध्य जिसको कहते हैं, जो दूर से आपको दिखाई दिया जाए, ठीक है ना, रेड कलर, यानी कि उसको संकेत आपको दिया जाता है कि बस रुक जाइए, आगे खतरा है, ठीक है ना, आगे नहीं जाना है तो लाल रंग से बच के आपको रहना होगा, ठीक है ना। तो इसका यूज वहां पर किया जाता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। सबसे कम जो होता है ये बैंगनी कलर का होता है। किसकी जो वेवलेंथ सबसे कम होती है? बैंगनी कलर की। जो रेड लाइट वगैरह में यूज किया जाता है, रेड कलर इसीलिए यूज किया जाता है कि आपको जो है रेड कलर दूर से ही दिखाई दे जाए कि भाई हाँ वहां पर कुछ खतरा है, आप रुक जाइएगा, ठीक है ना, इसीलिए यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए राइट से लेफ्ट करो, ठीक है भाई, कोशिश कल करते हैं इसको। वर्षा की बूंद जो होती है गोल होती है, इसका आकृति का कारण क्या है? द्रव का घनत्व है, पृष्ठ तनाव है, सरफेस टेंशन जिसको कहते हैं, वायुमंडलीय दाब है या गुरुत्व इसको कहते हैं। जो सरफेस टेंशन है आपका क्या हो गया, वायुमंडलीय दाब हो गया, यानी कि आपका जो एटमॉस्फेयर प्रेशर है, गुरुत्व ग्रेविटी है, द्रव का घनत्व है, यानी कि आपका लिक्विड डेंसिटी है, किसके कारण से आपका जो बूंदें होती हैं बारिश की ये गोल होती हैं, ठीक है ना, गोल आपको ये दिखाई पड़ती हैं। तो ये सरफेस टेंशन के कारण, किसके, पृष्ठ तनाव के कारण ये आपको जो बारिश की बूंदें हैं ये गोल दिखाई पड़ती हैं, ठीक है ना। जैसे छमछम बारिश होती है तो आपको ये जो बूंदें हैं ये गोल दिखाई पड़ती हैं, ठीक है ना, हो गई ना बारिश जैसी आपको दिखाई दे रही होगी, ठीक है, सरफेस टेंशन के कारण। चलिए किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम होगा? आप मोस्टली बच्चे लिफ्ट में जरूर गए होंगे, कहीं ना कहीं पर आपने जरूर उसका यूज किया होगा। तो आपको अपना भार जो अपने भार से ज़्यादा महसूस लगता है कि अपना वेट बढ़ गया, ऐसा लग रहा है कि काफ़ी वजन सा आपको लग रहा होगा कि यार काफ़ी महसूस दे रहा होगा कि हम वजन आपके अंदर है, वेट है, तो ये कब महसूस होता है? जब आप लिफ्ट के त्वरित गति से ऊपर जा रही हो, यानी कि लिफ्ट जब ऊपर जाती है, जब लिफ्ट नीचे आती है, या समान वेग में ऊपर जाती है, या समान वेग में नीचे आती है, कब आपको अपनी भार जो है अपने भार से भी ज़्यादा दिखाई देगा? तो दिखाई देगा जब लिफ्ट ऊपर जाएगी और आपको अपना जो भार है ये काफ़ी कम महसूस देगा या ना के बराबर महसूस देगा। जब लिफ्ट ऊपर से नीचे आएगी तब आपको अपना भार अपने से भी कम दिखाई देगा कि भाई अपने में तो वजन ही नहीं है, वेट ही नहीं है, तो लिफ्ट जब ऊपर जाती है तो अपना भार भी ज़्यादा दिखाई देता है, ठीक है ना। हाँ, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। जय बाबा की भाई, जय बाबा की सर, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये था आज का आपका सेशन, आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। सिलेक्शन होने के बाद आपसे मिलने आएंगे सर जी, ठीक है भाई, बिल्कुल आप सिलेक्शन लीजिएगा, हम आपको बुलाएंगे, ठीक है ना। आपको आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम आपको ज़रूर लेकर यहाँ पर आएंगे, ठीक है ना। एक बार आप सेलेक्ट हो जाइएगा, ठीक है ना, फिर आपको हम खुद यहाँ पर बुलाएंगे। चलिए, बहुत बढ़िया भाई, चलिए, हाँ ठीक है, ए हाँ, रोज जाता हूँ सर लिफ्ट में, बहुत बढ़िया। तो महसूस करना कि कैसा महसूस आपको लगता है, ठीक है ना। अकेले महसूस करना, कोई साथ में होगा तो शायद आप महसूस ना करें क्योंकि आपका ध्यान जो है फिर वो भटक जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो ये चीज़ें अकेले में महसूस होती हैं, ठीक है ना, तो अकेलापन भी थोड़ा सा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, तो ये था आज का सेशन, ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे आपकी जो क्लासेस है ये 12 बजे आपकी क्लास होती है यूट्यूब पर, जिसमें Maths और रीजनिंग कराई जाती है अजय निखिल सर के द्वारा। 6 बजे आपकी ये वाली क्लासेस चलती है जिसमें साइंस और जीके जीएस आपको कराया जाता है। ऐप पर आपकी क्लासेस चल रही हैं, वो ऑलरेडी आप पर वहाँ पर अपलोड हो रही है, Maths है, रीजनिंग है, जीके जीएस, ठीक है ना। तो और जो बाकी क्लासेस हैं वो भी बहुत जल्द वहाँ पर अपलोड हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर जो चीज़ें हैं बस वही मिलेगी आपको, और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर मिलेगी, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। तो एप्लीकेशन पर भी आपको वहाँ पर प्रॉपर एक तरीका से चीज़ें मिलती रहेंगी। जिस बच्चे ने अभी तक जो है SSC maker का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया वो SSC maker Google Play Store पर जाएं, SSC maker वहां पर लिखें, या आपको लिंक वहां पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अभी उसके बारे में जानकारी आपको दी जाएगी कैसे आप उसको कर सकते हैं। इससे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपके लिए यहाँ पर जो क्लासेस है अग्निवीर के लिए, अग्निवीर बैच वहाँ पर स्टार्ट किया गया है, जिसमें आपके सौ परसेंट सिलेक्शन की गारंटी वहाँ पर देते हैं, ठीक है ना। जिसमें आपका जो कोर्स है ये इसी प्रकार से डिजाइन किया गया है कि आपका एक भी क्वेश्चन इस कोर्स से बाहर ना आए, जिसमें आपको कंप्लीट वीडियो कोर्स मिलेगा, क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे, डाउट सेशन की आपको सुविधा यहाँ पर दी गई है। अभी भी इस पर ऑफर चला हुआ है, ठीक है ना। आप इसका लाभ उठा सकते हैं, मात्र एक सौ पचास रुपये में आपको सारी कोर क्लासेस मिलेगी। ऐसा नहीं है कि केवल मैथ की मिलेगी, केवल रीजनिंग की मिलेगी, सारी क्लासेस वहाँ पर मिलेगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। जो बच्चे पहली बार आज क्लास से जुड़े हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार सभी बच्चे जो पहली बार आए हमारे चैनल पर, अपने परिवार पर, ठीक है ना, वो बच्चे SSC maker को क्या करेंगे, Subscribe करेंगे, बेल आइकन का बटन दबाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा और भी बैचेस हमारे यहाँ पर चल रहे हैं, जैसे सीजीएल के लिए आपका आरंभ बैच है, एमडीएस के लिए श्योर सिलेक्शन बैच है, सीएचएसएल के लिए आपका श्योर सिलेक्शन बैच है। सभी बैचेस में आपके लिए यहाँ पर क्लासेस जो है आ, मिलती है। कैसी रिकॉर्डेड मिलेगी, क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे, जो भी बेस्ट आपके लिए होगा वो वहाँ पर किया जाएगा, ठीक है ना। और डाउट सेशन की सुविधा सभी यहाँ पर कोर्सेज हैं उनमें दी गई है और सभी में ऑफर आपके लिए है। तो आप जो भी तैयारी करना चाहते हैं उसका डेमो क्लासेस आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। जब आप कोर्स को सिलेक्ट करेंगे तो उसमें डेमो भी आपके लिए वहाँ पर उपलब्ध होगा, ठीक है ना। चलिए दूसरा आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपकी उत्तर प्रदेश पुलिस की वैकेंसीज बहुत जल्द आने वाली है। दिल्ली पुलिस के बारे में कुछ बच्चे पूछ रहे हैं, तो दिल्ली पुलिस का हो सकता है कि दो तारीख से आपका एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाए, और हो सकता है कि आपका यानी कि होली के बाद, होली के बाद हो सकता है कि यूपी सरकार के द्वारा भी आपके लिए जो है यहाँ पर खुशखबरी जारी कर दी जाए, नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए यूपी पुलिस के लिए, तो आप उसको भी एकदम तैयार रखना, ठीक है ना। यूपी पुलिस वाले बच्चे भी बिल्कुल एकदम रेडी रहें, कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है। और योगी बाबा जी हैं, काफ़ी जल्दी वो चीज़ें कराते हैं, हो सकता है कि जल्द ही इसको करा लिया जाए, तो उसके लिए भी एक यहाँ पर आपका जो बैच है ये स्टार्ट किया हुआ है, जिसमें आपको क्लास यहाँ पर भी रिकॉर्डेड मिलेगी। आपका Maths है, रीजनिंग है, हिंदी है और करंट अफेयर्स के लिए आपकी सुबह वाली क्लास होती है, सभी बच्चे उसमें आप जुड़ेंगे। दूसरा आप ध्यान रखिएगा, आपकी जो मैराथन क्लास होगी ये एक तारीख में आपकी मैराथन क्लास होगी सुबह छः बजे। किसकी? ये होगी आपकी करंट अफेयर्स की, ठीक है ना। करंट अफेयर्स की सुबह छः बजे एक मार्च दो हज़ार तेईस, डेट याद रखना है। सुबह जिस समय आपकी क्लास होती है उसी समय आपकी मैराथन क्लास होगी, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर कोर्स है जो आपको ध्यान रखना है, जिसमें मात्र आप तीन सौ निन्यानवे रुपये में इसको परचेज कर सकते हैं। इसी पर भी ऑफर अभी भी चला हुआ है। भाई पचास नंबर मैंने आपको बताया है, हो सकता है आप जो है गर्ल्स हैं, फीमेल के लिए उसमें कुछ छूट कर दी जाए। अभी इंतजार कीजिएगा यूपी ट्रिपल एस सी किस प्रकार की वैकेंसीज लाती है, क्या उसमें क्राइटेरिया रखती है, तो उसके अनुसार ही आपको देखा जाएगा, ठीक है ना। अभी कुछ नहीं कहा जा सकता कि वैकेंसीज किस प्रकार से आएंगी, क्या उसमें क्राइटेरिया रखा जाएगा, ठीक है। दिल्ली पुलिस के लिए आपको बता दिया जाएगा अंजलि तंवर, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा। आपको ज़्यादा अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आपको seven zero eight zero one zero eight five double five पर आप कॉल कीजिएगा, आपको वहाँ पर सारी जानकारी दे दी जाएगी, ठीक है ना।
उसके लिए आपको अजय सर के द्वारा एक वीडियो बनाई गई थी दिल्ली पुलिस में, ठीक है ना, कि वैकेंसी कब आएगी, उसकी तैयारी कैसे करें, क्लासेस के बारे में क्या आपको करना है, कैसे करना है, वो ऑलरेडी एक वीडियो आपका अपलोडेड है, आप उसको देखिए। फिर भी आपको समझ में नहीं आता आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है ना, उसमें आपको जानकारी दे दी जाएगी। चलिए दूसरा आप ध्यान रखिएगा, आपकी जो क्लासेस की टाइमिंग है सुबह छः बजे क्लास होती है आपकी करंट अफेयर्स की, जो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप कोई भी एग्जाम प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है ना, सभी वनडे एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई। दूसरा आप ध्यान रखेंगे, आपकी नौ बजे मैथ्स की क्लास होती है गुलशन सर के द्वारा, ग्यारह बजे आपकी जीके जीएस की क्लास है जोगेंद्र सर के द्वारा, बारह बजे अग्निवीर की क्लास होती है मैथ्स और रीजनिंग की निखिल सर के द्वारा, दो बजे स्टैटिक जीके है जो कि जोगेंद्र सर के द्वारा होगी, ठीक है ना। चार बजे आपकी रीजनिंग की क्लास है निखिल सर के द्वारा एमटीएस के लिए, सीजीएल के लिए और जो अदर वैकेंसीज आपकी आएंगी उनके लिए आप उसको देख सकते हैं। पाँच बजे आपकी हिंदी की क्लास है, जिस भी एग्जाम में हिंदी पूछी जाती है सभी क्लास के लिए वो क्लासेस काफ़ी महत्वपूर्ण है, सफिशिएंट है, उससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा छः बजे आपकी ये वाली क्लास होती है, मैंने आपको इसके बारे में सारी जानकारी दे दी है, क्या क्या इसमें कराया जाता है, क्या इसका जो है एक दायरा है, क्राइटेरिया है, ठीक है ना। ऐसे अग्निवीर वाले बच्चे इसको देख सकते हैं, या डिफेंस से संबंधित जो भी एग्जाम होते हैं, जैसे अभी वैकेंसीज आने वाली हैं बीएसएफ वगैरह की, तो उसके लिए भी आप इसको देख सकते हैं। आठ बजे आपकी जो क्लास होगी ये मैथ्स और रीजनिंग की क्लास होती है, अल्टरनेटिव डेज में इसको सर के द्वारा कराई जाती है, अजय सर इसको कराते हैं, ठीक है। तो आप सभी आ, मुझे लगता है कि सभी बच्चे जानते होंगे आप अजय सर को अच्छी तरीक़ा से। जो बच्चा पहली बार आया है वो एक बार क्लास ज़रूर देखे, बिल्कुल बेसिक टू एडवांस यहाँ पर सर इसको लेकर चलते हैं, जिसमें आपको कोई भी समस्या वहाँ पर नहीं रह जाती। तो ये रात आठ बजे आपकी क्लास होती है, ठीक है। इसके अलावा ये कुछ यहाँ पर लिंक आपको प्रोवाइड किए गए हैं जिसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। चाहे आपका SSC maker का एप्लीकेशन आप इसको डाउनलोड कीजिएगा, यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से आपको PDF मिल जाएगी। आप पूछ रहे थे कि सर PDF कहाँ मिलेगी, तो PDF के लिए आपको SSC maker का एप्लीकेशन इस लिंक के माध्यम से आप इसको डाउनलोड कीजिएगा। साथ ही साथ आप यहाँ से कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं, जो भी आपको कोर्स परचेज करना है तो उसकी डेमो क्लासेस आपको यहाँ पर मिलेगी, ठीक है ना। टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर उपलब्ध कराई गई है, आप यहाँ पर टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी मदद यहाँ पर करने वाली है, तो आप उनसे भी मदद ले सकते हैं। आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है जिसको आपको ज्वाइन करना है, यहाँ से भी आपको PDF मिलेगा। टेलीग्राम और एप्लीकेशन दोनों से आपको PDF मिलता है। टेलीग्राम पर आपको क्लास का नोटिफिकेशन भी डेली जाता है, जो भी आपका क्लास होता है सुबह से शाम तक का जो भी शेड्यूल है, सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर जाता रहेगा। करंट अफेयर्स आएगी आनंद सिंह, ठीक है ना। करंट अफेयर्स आपकी सभी एग्जाम में आ रही है और इसकी जो क्वेश्चंस की संख्या है ये बढ़ चुकी है। अभी सीआरपीएफ का जो बच्चे एग्जाम दे के आए हैं उनसे पूछना एक बार, कम से कम आठ से बारह क्वेश्चन के बीच में करंट अफेयर्स के क्वेश्चन वहां पर पूछे गए हैं, यानी कि आपके 25 क्वेश्चन में से फिफ्टी परसेंट के आसपास का जो वेटेज है ये करंट अफेयर्स का है। जो बच्चे एग्जाम दे के आए हैं एक बार बताएंगे कितना करंट अफेयर्स आपसे पूछा गया, तो इसको इग्नोर करके मत चलना कि हम इसको छोड़ देंगे, ठीक है ना। तो अगर आप इसको छोड़ते हैं तो लगभग तीन, चार या पाँच क्वेश्चन तक आप अपने खराब कर सकते हैं, ठीक है ना, जो कि बिल्कुल फ्री के हैं। अगर आप सुबह एक घंटा क्लास देखते हैं उसी से आपका ये यहाँ पर हो जाएगा, इतना टफ आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है ना। चाहे टफ पूछा जाए चाहे इजी पूछा जाए, हम यहाँ पर सभी चीज़ों को लेकर चलते हैं। चाहे आप अग्निवीर की तैयारी करें, ग्रुप डी की करें या सीजीएल की करें, सभी लेवल तक का यहाँ पर आपको कराया जाता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर जो है इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। दूसरा, आप हमें टेलीग्राम ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। ये SSC maker का यूट्यूब चैनल है, ऑफिशियल लिंक आपको प्रोवाइड किया गया है जिसको आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना है, जिससे क्लास का जो नोटिफिकेशन है ये समय समय पर आप तक पहुंचता रहेगा, ठीक है ना। चलिए, टीए आर्मी, टेरिटोरियल आर्मी के बारे में आप बात कर रहे हैं, उसकी वैकेंसीज भाई आती हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस आ, सरकारी रिजल्ट एक वेबसाइट होती है उसको आप चेक करते रहें, या ऑफिशियल जो आर्मी की, इंडियन आर्मी की साइट्स हैं उसको आप चेक करते रहें। वह काफ़ी कम संख्या में वैकेंसीज आती हैं, कभी पचास आ गई, कभी साठ आ गई, तो उसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। काफ़ी कम संख्या में वो आती है, तो आपको उसको एक बार चेक करते रहना है समय समय पर, ठीक है ना। दिन में आप कभी भी उसको चेक कर सकते हैं, जैसे आप Instagram वगैरह चेक करते हैं, फेसबुक वगैरह चेक करते हैं, उसे भी थोड़ा सा समय दीजिएगा, हो सकता है कि आपको कहीं पर टीए की वैकेंसी मिल जाए, ठीक है। चलिए, तो ये तो आज का क्लास आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। क्लास को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है। और जो क्लास होगी अब सुबह छः बजे आपकी क्लास होगी, रात आठ बजे आपकी Maths की क्लास होगी, आ, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो मिलते हैं सुबह छः बजे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।